बुधवार को तमिलनाडु के कुन्नूर में वायुसेना का हेलीकॉप्टर हादसे का शिकार हो गया। हादसे में देश के पहले chief of defence staff Bipin Rawat और उनकी पत्नी मधुलिका रावत के साथ 11 अन्य सैन्य अधिकारियों का निधन हो गया। वायुसेना प्रमुख we are Chaudhari गुरुवार को सुबह कुन्नूर पहुंचे। इसके बाद उन्होंने वायुसेना का एम आई सेवनटीन क्रैश होने वाली जगह का दौरा किया। इसी जगह बुधवार को सीडीएस जनरल बिपिन रावत और उनकी पत्नी मधुलिका रावत का निधन हुआ था। इसके अलावा 11 अन्य सैन्य अधिकारियों की भी मौत हो गई थी। वायुसेना प्रमुख चौधरी के साथ तमिलनाडु के डीजीपी सी शैलेंद्र बाबू भी मौजूद थे। इससे पहले राजनाथ सिंह ने तमिलनाडु में हेलीकॉप्टर दुर्घटना में प्रमुख रक्षा अध्यक्ष सीडीएस जनरल बिपिन रावत के निधन पर गहरा दुख व्यक्त किया था। बुधवार को उन्होंने कहा कि उनके आकस्मिक निधन से सशस्त्र बलों और देश के लिए एक अपूरणीय क्षति है। राजनाथ सिंह ने कहा कि जनरल रावत ने असाधारण साहस और लगन से देश की सेवा की है। रक्षा मंत्री ने इस दुर्घटना में अपने प्रियजनों को खोने वालों के परिवारों से संवेदना व्यक्त की। हेलीकॉप्टर हादसे पर रक्षा मंत्री दोनों सदनों में बयान देंगे। बिपिन रावत का चौपर लैंड करने से कुछ मिनट पहले ही दुर्घटनाग्रस्त हो गया था। गुरुवार को उनका पार्थिव शरीर दिल्ली लाया जाएगा और कल यानी शुक्रवार को उनका अंतिम संस्कार किया जाएगा।